दोस्तों TrueTech Reporter में मैं राज, आपका अपना रिपोर्टर, आज जो आपके लिए tutorial लेके आया हूँ वो है एनवाटो के बारे में। Envato Elements हम सब जानते हैं एक बहुत बड़ी लाइब्रेरी है ग्लोबल, जहाँ पे stocks, video, music, template, sound effects, graphics और सब कुछ अवेलेबल है। आज मैं जो इंस्टॉल करने जा रहा हूँ वो करने जा रहा हूँ यूट्यूब का सब्सक्राइब FCPX। आ, ये जो बेसिकली आप सब्सक्राइब का बटन देखते हैं यहाँ पे, वो FCPX के लिए मैं करने जा रहा हूँ। मैंने इसको डाउनलोड कर लिया है। डाउनलोड करने के बाद ये देखिए, ये अवेलेबल है मेरे डाउनलोड फोल्डर्स में। ये जो ऊपर के टॉप तीन या चार देख रहे हैं आप, ये वही हैं जो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं। अब काफ़ी लोगों को जो है वो ये व्यू नहीं मिलता है, जैसे आप मुझे देख रहे हैं इतना डिटेल्ड व्यू, ये व्यू नहीं मिल पाता है काफ़ी लोगों को। तो काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं कि इसको कैसे लाना है, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। उनको इन पर्टिकुलर ये फोल्डर लाना होता है, मूवीज़ का फोल्डर। सबसे पहले जाइए अपने नॉर्मल डेस्कटॉप के, उसके बाद जाइए फाइंडर के ऊपर। फाइंडर के ऊपर जब आप जाएंगे तो फिर मिलेगा आपको सेटिंग्स। सेटिंग्स पे जाना है और आपको ये अलग अलग तरह के टैब्स मिलेंगे, जिसमें आपको जनरल एक मिलेगा, ये फाइल एक्सटेंशन के साथ आप देख सकते हैं, remove bin after thirty days automatically, यहाँ पे कुछ टैग्स मिलेंगे और फाइनली मिलेगा साइड बार। मैंने इन सबको एक्टिवेट किया हुआ है, जिसमें मूवीज़ भी है। तो कुछ इस तरीके से सबसे पहले आपको movies folder मिलेगा on your left hand side. ये बहुत एसेंशियल है। अब हम बात करेंगे जब आपने movies folder आपको मिल गया है तो उसके बाद नेक्स्ट क्या करना है। तो देखिए, सबसे पहले मैं movies folder में जाता हूँ और यहाँ पे Motion Templates का एक फोल्डर है। जब मैं उस पर आप डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ये सारे नए फोल्डर्स बनाने हैं, जहाँ पे आपको जो आपने अभी अभी ये इफेक्ट मैंने डाउनलोड किया है, यहाँ डाउनलोड्स में अवेलेबल है, वो इस movies folder के Motion Templates में जाके मुझे बनाना है। तो आप एनवाटो अभी डाउनलोड कर चुके हैं, बड़ा सिंपल रखता हूँ। सबसे पहले राइट क्लिक करिए, एक नया फोल्डर बनाइए और उसका नाम दे दीजिए आप effects. उसके बाद आपको क्या करना है, इसी फोल्डर पे जाना है। इसका जो पहला अल्फाबेट है वो कैपिटल होना चाहिए, बाकी सब नॉर्मल होने चाहिए। ये इसकी एक फॉर्मेट है। उसके बाद जाइए आप गेट इन्फो पे। जब आप गेट इन्फो पे जाते हैं तो आपको क्या करना है, इसके नेम और एक्सटेंशंस पे जाना है और यहाँ पे मिलेगा आपको इफेक्ट। उसके बाद डालिए dot dot L O C A L I Z E D, localised, ये आपको लिखना है। और आप चाहें तो इसे कॉपी भी कर सकते हैं, because आपको मल्टीपल फोल्डर बनाने हैं, जैसे मैंने कर लिया है कॉपी। और उसके बाद इसे सिंपल बंद कर देना है। दोबारा एक बार राइट क्लिक करके चेक कर लीजिए गेट इन्फो करके कि ये लोकलाइज हो गया है कि नहीं, हो गया है। नेक्स्ट जो आपको बनाना है वो बनाना है फोल्डर एक और बनाएंगे हम generators का।
चलिए उसके ऊपर भी अब हमने फोल्डर बना लिया। राइट क्लिक करते हैं, गेट इन्फो जनरेटर हमने ऑलरेडी मेमोरी में डाला हुआ है, डॉट लोकलाइज बंद कर देते हैं। तो देखिए आपको क्या करना है, आपको कुछ इसी तरीके से बाकी और फोल्डर्स भी बना लेने हैं। बाकी जो फोल्डर्स होंगे वो होंगे titles और transitions के। तो ओवरऑल चार फोल्डर्स होने चाहिए आपके पास, effects, generators, titles और transitions. ये चार अलग-अलग फोल्डर होंगे। उन सब की एक्सटेंशन जो है वो आप राइट क्लिक करके देख सकते देख सकते हैं, वो होगी डॉट लोकलाइज्ड। ये आपको एक्स्ट्रा ऐड करना है। अब एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन होता है कि जब आपने कोई इफेक्ट डाउनलोड कर लिया, जैसे मैंने कुछ एक इफेक्ट डाउनलोड किए हैं, अब जो ये फाइल है ये कहाँ जाएगी, किस फोल्डर में जाएगी इन चार में से, ये बहुत बड़ा कंफ्यूजन होता है। तो देखिए मैं आपको बताता हूँ इनका डिफ्रेंसिएशन कैसा है। आपको सबसे पहले जो भी कोई फाइल है जो आपने डाउनलोड की है, मेरे केस में ये फाइल है, आप इसे डबल क्लिक करिए और इस फोल्डर को खोलिए। आपको नॉर्मली यहाँ पे हेल्प या फॉन्ट कुछ और मिलेगा, उसके साथ साथ आपको ये फाइल मिलेगी जो है इसकी मेन फाइल। जब आप इसके अंदर क्लिक करेंगे तो इसमें फर्दर सब फाइल्स हैं। आपको क्या करना है, किसी भी एक फाइल को डबल क्लिक करके ओपन करिए और जब आपको बाकी फोल्डर्स मिले आपको एक इसकी थीम फाइल मिलेगी और इसकी एक्सटेंशन है MOTI। ये जो पर्टिकुलर फाइल है ये titles folder के लिए बनी है। तो मैं क्या करूंगा, इसे सिंपली यहां से कॉपी करके और टाइटल फोल्डर में जाके इसे मैं कॉपी कर दूंगा और यहाँ पे मैं कर चुका हूं पहले। ये देखिए टाइटल फोल्डर में आप कॉपी कर देंगे इसे। जैसे ही आप इसे कॉपी करेंगे आप जाइए अपने फाइनल कट प्रो पे, इसे ओपन करिए और जब आप अपने titles पे आएंगे तो उसको अंदर ये देखिए नीचे यूट्यूब सब्सक्राइब, ये सारे के सारे फाइल्स आ चुकी हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि ये नहीं आ पाती, उस केस में आपको क्या करना है कि एक बार सिर्फ आपको अपना FCPX close करना है और जब आप दोबारा खोलेंगे तो वो आपको अवेलेबल हो जाएगी। तो titles का तो हमें समझ में आ गया जहां पे फाइल एक्सटेंशन MOTI हो। जो दूसरी तरह की फाइल होंगी जैसा आप स्क्रीन पे देख रहे हैं वो होंगी MOEF। ये जो फाइल है ये सारी की सारी media effect related visual files होती हैं और ये जाएंगी आपकी यहाँ पे इफेक्ट वाले फोल्डर में। तो ये जो फाइल्स होंगी MOEF वाली फाइल्स सारी की सारी यहाँ जाएंगी। तीसरा जो होगा वो होगा MOTN और ये सारी होंगी हमारी मोशन फाइल्स जो बेसिकली जनरेटर फाइल्स हैं और वो आएंगे यहाँ पे। ये वो फाइल्स होती हैं जो सीक्वेंस, कोई भी आपका सीक्वेंस होता है, जैसे हम अपने FCPX को खोलेंगे और यहाँ पे जो एक लाइन सीक्वेंस होता है इसके ऊपर जो हम टॉप अप करते हैं, ये जो फाइल्स हैं सारी की सारी जिसको हम करेंगे MOTN generator के अंदर सेव, तो इस तरह से ये होगा। और जो चौथा होगा वो होगा MOTV जो बेसिकली होगा transitions के लिए। जब आप दो मीडिया फाइल, जैसे हम यहाँ पे दो मीडिया अलग-अलग फाइल है उनके बीच में जो एक ट्रांजिशन डालते हैं कि कैसे एक से दूसरे फाइल पे जाएगा, उसके लिए जो होता है वो transitions के लिए होता है, तो वो होती है MOTV। तो कुछ इस तरीके से सिंपली आप जब भी Envato से कोई भी एलिमेंट डाउनलोड करें, आप बहुत सिंपली इन चारों फोल्डर्स के अंदर ये चारों एक्सटेंशन के ज़रिए आप इन फाइल्स को सेव कर सकते हैं और कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे अपनी एक्सटेंशंस या जो आपने जनरेटेड टाइटल्स कुछ भी डाला होगा वो आपको मिले होंगे, वो आपको मिल जाएंगे। अब आपका एक सवाल ज़रूर होगा कि टाइटल और generators तो मुझे यहाँ दिख गए हैं, बाकी बचा हुआ इफेक्ट और transitions कहाँ होंगे। तो जब आप यहाँ पे देखिए इसे, जब आप ये मोशन जब एकदम कॉर्नर में इस बटन को क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मिलेंगे आपको transitions जैसा आप देख रहे हैं, और जब आप इस सेकंड बटन को क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको effects मिलेंगे और कुछ इसी तरीके से आपका फोल्डर यहाँ पे बना होगा इफेक्ट के अंदर और यहाँ पे ट्रांजिशन के अंदर। Envato के लेके आपको कोई भी सवाल हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिए ना भूलिएगा। TrueTech Reporter में जुड़ने के लिए मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। TrueTech Reporter में मेरा आज आपका अपना रिपोर्टर एक और टेक्नोलॉजी और वीडियो लेके जल्द ही जुड़ूंगा।